बहुत बहुत स्वागत दोस्तों आपका। स्टूडियो में खास मेहमान के तौर पर हमने बुलाया है Deepshikha joshi को। आपने सीए फाइनल परीक्षा में अखिल भारतीय स्तर पर 28वीं रैंक हासिल कर उदयपुर का गौरव बढ़ाया है। आप शुरू से ही मेधावी छात्रा रही हैं। आपने बारहवीं में भी पचानवे दशमलव पाँच प्रतिशत अंक अर्जित किए थे। तो इस तरह से पढ़ाई की तरफ रुझान शुरू से ही रहा है और पहले ही अटेम्प्ट में आपने सीए की परीक्षा को उत्तीर्ण किया है, रैंक के साथ उत्तीर्ण किया है। इस तरह से अपना और अपने परिवार का और उदयपुर का आपने मान बढ़ाया है। Deepshikha का हम स्वागत करते हैं। Deepshikha, बहुत बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले खूब सारी बधाइयाँ आपको। ये जो सक्सेस है ये काफ़ी वेल अर्न्ड सक्सेस है, आपने अर्जित की है, इसके लिए खूब मेहनत की है आपने, तो उसके लिए खूब सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएँ देंगे हम। बताइए कि ये जो सफ़र रहा, बारहवीं में आपने जो अच्छे अंक हासिल किए थे, कॉमर्स ही सब्जेक्ट था आपका, आपको शुरू से इसी लाइन में जाना था, उसके बाद में आपने चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए तैयारी शुरू कर दी और जो भी अटेम्प्ट आता गया पहले ही अटेम्प्ट में आप फाउंडेशन, इंटर और फाइनल आप क्लियर करते गए और आखिर में आपने रैंक हासिल की, हर बार आपने रैंक हासिल की। तो किस तरह का सफ़र रहा, क्या बम्पी राइड रहा या बिल्कुल स्मूथ सेलिंग रहा, चूँकि आपने अपनी प्रतिभा और मेहनत के ज़रिए इसको स्मूथ बना दिया, या फिर इसमें आते रहे व्यवधान?
कोई भी यात्रा बिना व्यवधान के तो पूरी नहीं हो सकती है, तो बम्पी राइड तो सबके लिए ही होता है। जैसे स्टार्ट किया था सीपीटी के टाइम तो मेरे हमेशा ऐसे ही रहा है कि जब भी जैसे कोई एग्ज़ाम्स है तो उससे पहले मैं बीमार हो जाना या ऐसा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती रहती है।
तो ये दिमाग में आता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है?
नहीं, पॉजिटिविटी भी है मेरे अंदर। मैं जानती हूँ कि अब अगर भगवान एग्ज़ाम्स ले रहे हैं आपके तो आपके अंदर कोई पोटेंशियल होगा, मतलब लगता है अगर उन्हें कि आपको ट्राई कर रहे हैं तो आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहिए, तो मैं कोशिश पूरी करती हूँ।
जी, तो जैसे हमेशा रहा कि एग्ज़ाम से पहले कुछ बीमारी आ गई, बुखार आ गया, कुछ ऐसा आ गया, उसके बाद भी आपने अपना प्रयास नहीं छोड़ा, मेहनत नहीं छोड़ी, और इस तरह से कभी भी आपको वैसी दिक्कत नहीं आई कि कोई एक आध पेपर रह गया हो, आगे उसको क्लियर करना हो, ये दिक्कतें कभी नहीं आई।
हम्म। कभी भी नहीं रहा ऐसा।
तो स्ट्रेटजी आपने बनाई थी कि पहले से ही आपको पता था कि भाई खूब सारी मेहनत करनी है, घर में ही रहना है, किताबों के साथ यारी दोस्ती कर लो, पहले से ही है, लेकिन और बढ़ाओ और एग्ज़ाम पास कर लो, या फिर कोई ऐसी वेल प्लान्ड स्ट्रेटजी होती है जैसे चेस का जो प्लेयर होता है ना, शातिर जो होता है शतरंज खेलने वाला, वो पूरी अपनी रणनीति बनाता है और अगले जो ओपोनेंट होता है उसकी तीन चालें पहले से ही दिमाग में रखता है। तो इस तरह से आपने सीए के एग्ज़ाम लेने वालों की पहले से ही तीन चालें सोच रखी थी, या फिर आपने ये रखा था कि भाई मुझे मेहनत करनी है और खूब सारी पढ़ाई करनी है, दो घंटे अगर पढ़ने से मैं पास हो सकती हूँ तो मैं पाँच घंटे पढ़ूँगी, इस तरह से कोई मौका नहीं देना है।
मैंने किताबों से ही यारी कर रखी थी क्योंकि हम कितना भी प्लान कर लेते पर कोरोना के टाइम में सीए फाइनल के एग्ज़ाम्स हुए हैं तो हमारी प्लानिंग बार बार फेल ही हो रही थी क्योंकि पाँच बार तो हमारे एग्ज़ाम्स पोस्टपोन हुए हैं। तो हम कितना भी प्लान कर लें पर जब तक कि हम वो पेशेंस बना के नहीं रखेंगे और जब तक कि हम ट्राई करते नहीं रहेंगे हार्डवर्क और अपनी किताबों से प्यार नहीं कर लेंगे तब तक हम नहीं कर सकते क्योंकि एक टाइम पे आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो। आपको छः महीने मिले, आपको लगता है छः महीने पढ़ना है, एग्ज़ाम्स देने और काम ख़त्म, और उसकी जगह एक्सटेंड होता जाए होता जाए तो।
जी, जो सीए की एग्ज़ाम में सिलेबस में जो किताबें होती है उनके नाम जो हम देखते हैं तो कई लोग बुरा सा मुंह बनाते हैं कि क्या है ये, तो पढ़ने में मज़े जैसी चीज़ होती है, आपको बड़ा अच्छा लगता था?
पढ़ने में मज़े जैसी चीज़ होती है, जैसे हमारे सब्जेक्ट कैसे होते हैं, डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, हर इंसान जानना चाहता है कि मैं जो कमा रहा हूँ कितना रिटर्न में भरूंगा, जैसे हमारे सीए के लिए सभी कहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
फिर इनडायरेक्ट टैक्स, आजकल जीएसटी तो कितना बड़ा बना हुआ है कि क्या है आखिर जीएसटी, हर बिजनेसमैन जानना चाहता है, सेविंग्स करनी है उसको, हर सब्जेक्ट अपने आप में एक वास्ट स्कोप लेके है।
जी। तो जितने भी सब्जेक्ट्स हैं आपको सारे पढ़ने में अच्छे लगते थे, कोई आपका फेवरेट सब्जेक्ट था कि ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और ये थोड़ा सा कम अच्छा लगता है?
फेवरेट सब्जेक्ट में टैक्सेशन है फेवरेट, और कम अच्छा लगने में ऑडिट थोड़ा हार्ड पड़ता है क्योंकि थ्योरी मेरी थोड़ी ठीक ठीक ही है।
हम्म हम्म हम्म। ओके, तो इस तरह से आपने एक समायोजन बनाया कि भाई आपको जो सब्जेक्ट अच्छा कम जो अच्छा लगता है उसको आप ज़्यादा पढ़ते थे या जो अच्छा लगता है उसी पे ज़्यादा फोकस रहता था?
फोकस वैसे तो सब पे बराबर रहता था, लेकिन फिर जो कम पसंद था उस पर ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी क्योंकि थ्योरी अगर आपको नहीं पसंद तो आप जस्टिफाई भी नहीं कर सकते सामने वाले को कि आपको इतने मार्क्स मिलने चाहिए, या क्योंकि वो सब्जेक्टिव हो सकता है। अगर प्रैक्टिकल आपने सही किया तो आप कह सकते हो कि मेरा आंसर परफेक्ट है, ये सही है, आपने मतलब कह भी सकते हो, क्वेश्चन भी कर सकते हो सामने वाले को, लेकिन थ्योरी में आप ऐसा कुछ नहीं कर सकते, तो ज़्यादा प्रिपेयर करना पड़ा उसे।
Deepshikha, जो सीए का एग्ज़ाम दे रहे हैं, एस्पायरिंग जो स्टूडेंट्स हैं, और आप जानते हैं कि सीए के एग्ज़ाम का जो प्रतिशत है सफलता का वो बहुत कम रहता है, बहुत सारे बच्चे छोड़ देते हैं, कभी एग्ज़ाम नहीं देते, कई बीच में छोड़ते हैं। तो ऐसे जो बच्चे होते हैं जो तैयारी के साथ इसमें आना चाहते हैं, उनके लिए सफलता का मंत्र क्या है आपके पास? किस तरह से आप उनको मोटिवेट कर सकते हैं कि हाँ भाई ये किया जा सकता है, इसमें आप सफल हो सकते हैं?
आपको कुछ भी ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको नहीं सोचना है कि कितने परसेंटेज रिजल्ट रहता है, या अगर आप पहले से ही नेगेटिव थिंकिंग रखेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे। अगर आपने डिसाइड किया है आपको ये करना है तो फिर डटे रहो, पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दो और कोई सेकंड थॉट मत दो कि क्या मैं कर सकता हूँ, क्योंकि आधा टाइम अपना वही चीज़ खा जाती है कि मैं क्या मैं कर सकता हूँ, क्या मैं कर सकता हूँ। सब्जेक्ट वैसे भी आठ आठ सब्जेक्ट है और सारे अपने आप में अलग अलग हैं, तो टाइम वैसे भी नहीं होता हमारे पास वेस्ट करने के लिए।
जो सीए का पेपर बनाने वाले लोग होते हैं वो खड़ूस होते हैं, वो मतलब आपकी मेंटेलिटी समझते हैं कि भाई ये पुराने पेपर ज़रूर रेफ़र करेगा और उसके हिसाब से तैयारी करेगा, या फिर जो पुराने आपके पेपर होते हैं उनमें किस तरह के सवाल आए हैं वो आपको मदद करता है?
खड़ूस तो नहीं होते क्योंकि बैलेंस्ड पेपर्स होते हैं। अगर कोई इजी पेपर देते हैं और आप खुश होते हो तो आपको एक्सपेक्ट करना होगा कि नेक्स्ट पेपर हो सकता है हार्ड भी दें, और वो बस आपका कंसेप्ट टेस्ट कर रहे हैं, आपका पेशेंस टेस्ट कर रहे हैं। तो अगर कोई पेपर बहुत हार्ड आता है तो फिर मार्किंग भी उस हिसाब से होती है।
जी, जो एग्जामिनर है, आप डाल डाल होते हैं तो वो पात पात होने की कोशिश करेगा, तो आपसे वन अप रहने की कोशिश करता है, आपको उनसे वन अप रहना है। तो ये एक अच्छा हेल्दी कंपटीशन बना रहे, वो अच्छा है।
यस सर। हाँ।
Deepshikha, आप की स्ट्रेटजी क्या थी? क्या आप नोट्स लिखती थी, किस तरह से पढ़ाई करती थी? जो हमारे दूसरे दोस्त हैं, युवा दोस्त, उनको मदद कर सकता है, तो आप कुछ बताना चाहेंगे कि आप कितने घंटे पढ़ती थी, आप किस वक्त पढ़ती थी, पढ़ते वक्त आप क्या म्यूज़िक सुनना पसंद करती थी या बिल्कुल आपको साइलेंस चाहिए होता था, आप बिल्कुल कमरे में बंद होकर पढ़ती थी, पढ़ने के लिए आप मेमोराइज़ करती थी या नोट्स बनाती थी, क्या तरीका था आपका पढ़ने का?
पढ़ने का वक्त वैसे आठ दस घंटे हो ही जाता है सीए में। पहले पहले थोड़ा मुश्किल पड़ता है, पर जैसे जैसे टाइम नज़दीक आता है और एग्ज़ाम्स आपके जैसे बिल्कुल सिर पे है और आपको कोर्स कंप्लीट करना है तो आपको टाइम मैनेजमेंट तो आ ही जाता है। और उसके सिवाय अगर नोट्स की बात करूँ तो नोट्स आप जितना खुद लिखते हैं ना उतना इम्प्रूवमेंट होता है। आपके पास जितना टाइम है उस हिसाब से आपको मैनेज करना है वो अलग चीज़ है, लेकिन बहुत सारे ऐसे होते हैं कि ऑथर्स बुक्स दे दी उन्होंने कि ये एंड टाइम पे देख लेना, तो वो आपको इतना इफेक्टिव नहीं हो सकता जितना आपने खुद अपने हाथ से लिखा हो। तो जितना आप खुद शॉर्टन अप करेंगे उतना बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि लास्ट एक दिन वन दिन में रिवाइज़ करना है पूरा एक दिन में, तो उस हिसाब से नोट्स तो बनाने ही पड़ते हैं।
नोट्स बनाना ठीक रहता है।
हम्म।
उसके अलावा और क्या ध्यान रखना होता है कि भाई किताबें जो है वो आप सुबह के वक्त ये पढ़नी, शाम के वक्त ये पढ़नी, ऐसा कुछ?
वो जैसे मैं हूँ तो मैं सुबह के वक्त थ्योरी ज़्यादा पढ़ती थी, तो उससे मेरी वॉक भी हो जाती है साथ में, क्योंकि आपको एक्सरसाइज भी करते रहना है। ऐसे तीन महीने अगर आप बैठे रहोगे तो फिर हेल्थ का क्या होगा, फिर आप बीमार हो गए अगर एग्ज़ाम के जस्ट पहले।
अच्छा, ये भी इम्पोर्टेंट है कि आपको भोजन का, आहार का, पोषण का, एक्सरसाइज का, सबका बराबर ध्यान रखना है।
हाँ। हम्म, सब कुछ बैलेंस होना चाहिए। आप सिर्फ पढ़ते रहोगे, आप सोच रहे हो कि मैं तीन महीने पढ़ लूँ, एग्ज़ाम निकाल लूँ, फिर देख लूँगा, तो अगर आप जस्ट एग्ज़ाम के पहले बीमार हो गए, और जैसे हमारे कोरोना के टाइम में तो रोज़ टेम्परेचर चेक होता था, तो आप तो ज़रा सा भी बुखार भी अफोर्ड नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो आपको खाना खाने का भी ध्यान रखना है कि आप बाहर का नहीं खा रहे हो, आप बिल्कुल लाइट डाइट ले रहे हो।
जी।
उसके बाद आपको वॉक भी करते रहना है।
इसमें थोड़ा सा पेपर्स के बारे में बताइए, जो हमारे दूसरे युवा दोस्त जो कल कोई एग्ज़ाम देने वाले हैं उनको मदद मिल सके। कौन-कौन से पेपर होते हैं, कितने इसमें चरण होते हैं? जैसे आपने बताया फाउंडेशन, इंटर और फाइनल होता है, इसमें पेपर्स कितने होते हैं और किस तरह से उनकी तैयारी की जाए, मतलब संक्षेप में।
फाउंडेशन में तो फोर पेपर्स होते हैं और एमसीक्यू बेस्ड होते हैं मोस्टली, और थोड़ा सा सब्जेक्टिव होता है। उसके सिवाय इंटरमीडिएट जो होता है उसमें आठ पेपर्स होते हैं, और फाइनल जैसे मैंने अभी दिया उसमें भी आठ पेपर्स होते हैं। तो बस दो ग्रुप में डिवाइडेड होते हैं, चार चार पेपर, और अगर चार पेपर निकल गए तो एक ग्रुप क्लियर हो जाता है, अगर एक में भी आप रह गए तो आपको पूरा ग्रुप वापस देना होता है।
बिल्कुल। अच्छा, इसमें बीच बीच में जो ब्रेक्स होते हैं, जैसे आपका फाउंडेशन हुआ, कंप्लीट हो गया, कोई पेपर अच्छा हो गया, तो आप अपने आप को कुछ इनाम वगैरह देते थे, पैम्पर करते थे कि आज मेरा पेपर अच्छा हुआ तो आज आज मैं चॉकलेट खाऊंगी या मूवी देखने जाऊंगी या घूमने जाऊंगी, ऐसा कुछ करते थे?
हाँ, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते थे।
अपने आप को छोटे छोटे रिवॉर्ड देना।
हाँ, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते थे और फाइनल तक तो ये कंडीशन हो गई थी कि एग्ज़ाम्स क्योंकि हो ही नहीं रहे थे, हो ही नहीं रहे थे, तो मेरे भाई ने मुझसे रिवॉर्ड लिया है कि क्योंकि मैं तुझे सहन कर रहा हूँ, <laughs> मैं इतना तू पढ़ रही है तो फैमिली का भी कहीं ना कहीं होता है ना कि वो कहीं जा नहीं सकते या ये ला के दो या वो ला के दो, आप पढ़ रहे हो फुल टाइम, तो उनको भी आवाज़ जैसे टीवी की आवाज़ कम रखनी है, तो उल्टा उसने मुझसे रिवॉर्ड लिया है एंड में तो।
अच्छा। बिल्कुल। <laughs> अच्छा, ये फैमिली वाली जो बात है, ये बहुत इम्पोर्टेंट और वाइटल रोल होता है फैमिली का, तो आपके मामले में ये किस तरह से महत्वपूर्ण रहा?
मेरी फैमिली ने मेरा फुल सपोर्ट किया। मैं मम्मा पापा और भाई तीनों मतलब लगे हुए थे मेरे पीछे। अ, मैं प्रॉपर गांव से आती हूँ, एक मोड़ी बाठेड़ा। तो मेरे पापा ने यहाँ शिफ्ट ही इसलिए किया था ताकि मेरी पढ़ाई करवा सकें।
अच्छा, आपका जो पैतृक घर है वो वहाँ पे है, गाँव में?
वो वहाँ पे।
ओके, तो फिर परिवार वालों का पूरा सपोर्ट रहा।
परिवार वालों का पूरा सपोर्ट, बस तू पढ़ाई कर, बाकी सब हम संभाल लेंगे।
और इस पूरी यात्रा में दोस्त वो सारे अपने आप पीछे छूटते गए या दोस्तों का भी सपोर्ट रहता है इसमें?
दोस्तों का भी सपोर्ट रहता है, बहुत सारे जिनका नेगेटिव रिजल्ट आया है वो भी कांग्रेट्स कर रहे हैं, मतलब आ, अपने दुख को भुला के भी हमारे मेरी खुशियों में साथ हैं, तो मतलब बहुत हिम्मत चाहिए होती है।
बिल्कुल। जी Deepshikha, हम आपको खूब सारी बधाइयाँ देंगे और जानना चाहेंगे कि किताबों के अलावा Deepshikha joshi को हम और किस तरह से समझें, कुछ और भी रुचियां हैं आपकी? म्यूज़िक सुनना पसंद करती हैं या फिर खाना बनाने में, खाने में रुचि है, आ, कुछ किताबें, मूवीज़ वगैरह, कुछ ऐसा जो हट के हो?
किताबें पढ़ना, मूवीज़ देखना बहुत पसंद है, सॉन्ग सुनना भी बहुत पसंद है, खाना बनाना बिल्कुल नहीं पसंद, खाना खाना पसंद है।
<laughs> तो ये सारी चीज़ें आप करें और आपने वाकई सफलता अर्जित की है, हम सब के लिए गौरव की बात है। आपको खूब सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएं।
धन्यवाद सर।